How to fix Central Bank of India M Passbook app error no such account problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ये Problem Solve कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है एरर और उसके नीचे no such account, invalid customer, invalid check digit, new account. ठीक है, तो दोस्तों प्रॉब्लम यहाँ पे किस वजह से आ रहा है, कैसे Problem Solve होगा, क्या सॉल्यूशन करना होगा जिसके वजह, जिसके मदद से आप Problem Solve कर सकते हैं, ये सारे चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे ये जो प्रॉब्लम है अगर आपको देखने को मिलते हैं तो आप अकाउंट लॉगिन नहीं कर पाएगा। ठीक है, अकाउंट लॉगिन नहीं कर पाओगे और यहाँ पे प्रॉब्लम आपको आते रहेगा बार बार। तो इसके रीज़न जानना भी ज़रूरी है और कैसे सॉल्व होगा ये भी आप जान लीजिए। मैं आपको इस वीडियो पे गाइड करने वाला हूँ दोस्तों क्या करना चाहिए अगर आपको ये प्रॉब्लम आ जाते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या होगा, आप यहाँ पे बैक कीजिए। बैक करने के बाद सब कुछ डिलीट कीजिए। ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है वो आप देखिए। दोस्तों यहाँ पे आपको यूज़र आईडी, आपका सीआईएफ नंबर ऐड करना है। तो यूज़र आईडी आपको सही तरीके से देख के ऐड करना होगा। ठीक है, तो ये सीआईएफ और यूज़र आईडी सेम ही है। तो आप अपना बैंक पासबुक को चेक करें सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का, और वहाँ पे आपको मिलेगा सीआईएफ नंबर। ठीक है, तो वो नंबर को आपको ऐड करना है यहाँ पे, जहाँ पे लिखा हुआ है यूज़र आईडी सीआईएफ, उसमें ऐड करना है। ठीक है, तो ये तो आपने सही तरीके से ऐड कर लिया। अभी नेक्स्ट क्या है, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर। आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ऐड करना होगा। जो बैंक पे आप दिया हुआ है वही रजिस्टर्ड नंबर को यहाँ पे ऐड करना होता है। बैंक के साथ जो कनेक्टेड है उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पे ऐड करना है और ऐड करने के बाद प्रोसीड कीजिए। प्रोसीड करने के बाद दोस्तों डायरेक्टली आपका जो अकाउंट है वो लॉगिन हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आप यहाँ पे प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी एरर आ जाते हैं तो सिंपली आप इस सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए। ठीक है, सही इन्फॉर्मेशन अगर आप ऐड करते हैं तो आपको कभी भी ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.